Hello everyone, welcome back to my YouTube channel Afsha's tasty food. Hope you all are well. तो आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी restaurant style best home made matar paneer की रेसिपी, जो कि बनकर बहुत डिलीशियस बनती है और हम इसको ऐसे बनाएंगे जैसे कि रेस्टोरेंट वगैरह में बनाते हैं। ये बनकर बहुत ही टेस्टी लगती है, आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। हम इसे बहुत इजी वे में बनाएंगे, तो आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए, प्यारे प्यारे कमेंट्स करिए। तो होममेड मटर पनीर बनाना स्टार्ट करते हैं। 250 ग्राम पनीर लिया है मैंने और पनीर को मैंने क्यूब्स में कट कर लिया है। अब यहाँ एक तवा लिया है, तवे पे चारों तरफ ऑयल को अच्छे से लगा लेंगे। यहाँ पनीर को मैं सिंपली फ्राई करूँगी। पनीर को हमें जब तक फ्राई करना है जब तक इसमें एक अच्छा सा गोल्डन कलर ना आ जाए। पनीर मैंने थिक क्यूब्स में कट किया था ताकि फ्राई करते हुए टूटे ना। तो पनीर को हमें चारों तरफ से अच्छे से उलट पुलट कर फ्राई करना है। पनीर को हमें जब तक करना है जब तक इसमें गोल्डन कलर ना आ जाए। अब एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर देंगे। यहाँ मैंने गुनगुना पानी लिया है आधा कप, इसमें मैं अपने सारे पनीर के पीसेस डाल दूँगी। ऐसा करने से पनीर हमारा सॉफ्ट रहेगा, इसकी जो सॉफ्टनेस है वो बरकरार रहेगी, ये बिल्कुल भी हार्ड नहीं होगा। अब इसे हम ढककर रख देते हैं और नेक्स्ट स्टेप की तरफ चलते हैं। अब मैं यहाँ दो टेबल स्पून ऑयल शामिल करूँगी और एक टेबल स्पून यहाँ पर मैं बटर शामिल करूँगी। बटर ऑप्शनल है, अगर आपके पास है तो आप डालिए, वरना आप स्किप कर सकते हैं। बटर की जगह आप यहाँ देसी घी भी ले सकते हैं। बटर देसी घी ऑयल का बेस्ट कॉम्बिनेशन होता है अगर आपको अपनी ग्रेवी का टेस्ट इन्हेंस करना है तो। यहाँ मैं कुछ खड़े मसाले डाल रही हूँ। एक चम्मच भर के ज़ीरा लिया है मैंने, चार हरी इलायची ली है, पाँच मैंने लौंगें ली हैं और एक दालचीनी का टुकड़ा लिया है और एक तेज़पात का पत्ता लिया है। दस से पंद्रह काजू लिए हैं। काजू हमारी ग्रेवी को बहुत क्रीमी टेक्सचर देंगे। और यहाँ दो हरी मिर्चें ली हैं, हरी मिर्च को मैंने बीच से कट कर लिया है। अब यहाँ पर एक बड़े साइज़ का मैंने प्याज लिया है, वो मैं शामिल करूँगी। प्याज को मैंने रफली चॉप्ड कर लिया था। अब यहाँ मैंने तीन मीडियम साइज़ के टमाटर लिए हैं। टमाटर को भी मैंने रफली चॉप्ड कर लिया है। टमाटर भी मैं अब इसमें शामिल कर दूँगी। मैं वहाँ स्टार्टिंग में काली मिर्ची डालना भूल गई थी, तो मैंने यहाँ पर काली मिर्ची भी शामिल कर दी हैं। ये आधा चम्मच से कम काली मिर्चें हैं। जब आप टमाटर लें तो आप ट्राई करें कि रेड कलर के टमाटर लें।
उससे क्या होगा कि हमारी ग्रेवी का जो कलर है वो बहुत अच्छा आएगा। अब हम इसे मिक्स कर देंगे और हमें इसे सिंपली सॉफ्ट होने तक बनाना है। अब यहाँ मैं आधा चम्मच नमक भी शामिल करूँगी। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिएगा। तो हमें टमाटर और प्याज को सिंपली सॉफ्ट करना है। मैं ढककर लो फ्लेम पर इसको बना लेती हूँ। अब चेक करते हैं, टमाटर हमारे जो हैं वो सॉफ्ट हो चुके हैं। अब इसको चलाते हुए मैं थोड़ा सा मैश करते हुए इसको चलाऊँगी। और अब गैस को मैंने कर दिया है बंद। अब हमें इसकी एक प्योरी रेडी करनी है तो इसको पहले ठंडा कर लेते हैं, फिर इसकी एक प्योरी रेडी करेंगे। अब पॉट में एक कप तेल शामिल करेंगे। यहाँ मैं रिफाइंड ऑयल का यूज़ कर रही हूँ, आप चाहें तो मस्टर्ड ऑयल भी ले सकते हैं। मस्टर्ड या रिफाइंड ऑयल में से कुछ भी ले सकते हैं, दोनों में इसका टेस्ट अच्छा आता है। ऑयल को अच्छे से हीट कर लेंगे। अब इसमें मैंने एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट शामिल किया है, यानी कि आधा चम्मच अदरक का पेस्ट और आधा चम्मच लहसुन का पेस्ट। डेढ़ चम्मच मैं यहाँ पर धनिया पाउडर शामिल कर रही हूँ। आप ध्यान रखें कि जब आप इसमें अपने मसाले शामिल कर रहे हो तो अपने गैस के फ्लेम को लो रखें, हाई ना करें, हाई पे ये जल सकते हैं। अब यहाँ पर मैं आधा चम्मच हल्दी पाउडर शामिल कर रही हूँ और यहाँ पर एक चम्मच मैंने लाल मिर्च शामिल कर रही हूँ। साथ में मैंने आधा चम्मच यहाँ पर कश्मीरी लाल मिर्च शामिल की है, ये कलर के लिए शामिल की है। आपके पास है तो शामिल करें, नहीं तो आप इसको रहने दें। अब अच्छे से हम अपने सारे मसालों को मिला लेंगे और इसको हम अच्छे से भून लेंगे। मसाले हम चलाते हुए भूनेंगे ताकि ये हमारे नीचे लगे नहीं। मसाले जब हमारे ये अच्छे से भुन जाएँगे तो हम इसमें शामिल करेंगे जो हमने टमाटर, प्याज और काजू की प्योरी रेडी की थी, अब हम वो उसमें शामिल कर देंगे। ये प्योरी शामिल करने के बाद हम इसे अच्छे से चलाते हुए भून लेंगे ताकि ये नीचे ना लगे। ये मैं हाई टू लो फ्लेम पर भून रही हूँ। अब इसको मैं ढक दूँगी और गैस को मैंने लो फ्लेम पर कर दिया है। अब चेक करते हैं, हमारे सारे मसाले अच्छे से भुन रहे हैं और ऑयल भी बहुत अच्छे से ऊपर आ चुका है। अब इसमें मैं थोड़ी सी कस्तूरी मेथी, थोड़ा सा मैंने यहाँ पे क्रीम शामिल किया है। अगर आपके पास क्रीम ना हो तो आप दूध की मलाई भी इसमें डाल सकते हैं, दोनों का टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। अब इसको हम अच्छे से भून लेंगे अच्छे से। अब मैंने यहाँ पे थोड़ा सा बटर भी डाला है इसमें। बटर हम यहाँ रेस्टोरेंट स्टाइल में बना रहे हैं तो वो सारी चीज़ें डालेंगे जो रेस्टोरेंट में डाली जाती हैं। यहाँ एक कप मैंने फ्रोज़न मटर लिए हैं और मटर को भी मैंने इसमें शामिल कर दिया है।
अब यहाँ पर मैं आधा कप पानी डाल रही हूँ, क्योंकि फ्रोज़न मटर हैं तो ज़्यादा टाइम नहीं लेंगे गलने में। चेक कर लेते हैं, मटर को बनते हुए पाँच मिनट हो चुके हैं। तो मटर हमारे गल चुके हैं। अब इसमें जो हमने पनीर फ्राई करके रखा था वो इसमें हम शामिल कर देंगे। अब पनीर शामिल करने के बाद हम इसको अच्छे से चला लेंगे और ढककर हम इसे पाँच मिनट के लिए बनने के लिए रख देंगे। पाँच मिनट हो चुके हैं बनते हुए, हम चेक कर लेते हैं। देखिए कलर किस कदर का अच्छा आया है और ऑयल भी जो है वो सब रिलीज़ हो चुका है, सारा ऊपर आ चुका है ऑयल इसका। अब इसमें हम शामिल करेंगे आधा चम्मच गरम मसाला, थोड़ी सी कस्तूरी मेथी शामिल करेंगे। कस्तूरी मेथी की बहुत अच्छी खुशबू आती है इसमें। और थोड़ा सा यहाँ पर बारीक कटा हुआ हरा धनिया शामिल करेंगे। रेस्टोरेंट स्टाइल मटर पनीर हमारा बनकर रेडी हो चुका है। ये बहुत ही जायकेदार बना था। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा। आप इसको नान के साथ खाइए, घी लगी रोटी के साथ खाइए, पराठे के साथ, राइस के साथ, ये सब के साथ बहुत ही टेस्टी लगता है। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूँ तो उसका नोटिफिकेशन आप तक ज़रूर पहुँचे। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में एक टेम्पटिंग रेसिपी के साथ। Take care of yourself and goodbye for now.